पांच के फंडे के WINNING SERIES-86 में मिलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। The faunal database of 2021 for India compiled and recently released by Zoological Survey of India. According to database, the discovered species Crocidura narcondamica belongs to which class of animal kingdom? कौन से एनिमल किंगडम के कौन से क्लास से क्रोसिडुरा नार्कोडेमिका बिलोंग करता है? A mammals, B reptiles, C Aves, D Pisces. यानी कौन सी इसमें करता है? क्लिक करिए। ओके, क्लिक करते हैं। आंसर इज ए मैमल्स। ये सिंगल स्पीसीज डिस्कवर्ड हुई दोस्तों। जितने भी स्पीसीज डिस्कवर्ड हुए 2021 में, उसमें से सिंगल मैमल स्पीसीज है। देख लेते हैं कैसे दिखते हैं क्रोसिडुरा नार्कोडेमिका। ये देखो, एकदम चूहा छुछुंदर जैसा, एकदम लंबी नाक वाला है ना, लंबी नाक एकदम है ना, छुछुंदर जैसा है। व्हाइट टूथ श्रू कहा जाता है इसको। ये कहाँ पे पाया जाता है? तो ये जो नाम है उसके इससे ये पाया जाता है नारकोंडम आइलैंड। कहाँ पे पाया जाता है? Narcondam island. Narcondam island actually ये अंडमान सी में जो है, अंडमान सी जो है इसमें एकदम ईस्टर्न मोस्ट आइलैंड है, ईस्टर्न मोस्ट आइलैंड है। ये होलकैनिक है, लेकिन होलकैनिक कैसा है? ये डॉर्मेंट है, डॉर्मेंट होलकैनिक है और नॉन हैबिटेबल है, छोटा सा है, नॉन हैबिटेबल है। ठीक है, चलो देख लेते हैं क्या है न्यूज में। दोस्तों, India adds 540 species of faunal database. Faunal database 2021 जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने 1 जुलाई 2022 को अपने 107वें फाउंडेशनल डे पर रिलीज किया, उसमें बताया कि पाँच सौ चालीस, 540 स्पीसीज उन्होंने डिस्कवर कर दिया गया है और इसी वजह से टोटल नंबर अभी कितने हो गए?
one lakh three thousand two hundred and fifty eight. अब ग्लोबल डाइवर्सिटी का कंट्रीब्यूशन यदि देखा जाए तो India contributed 6.1% of the faunal global diversity, ठीक है। अब फ्लोरल के कॉन्टेक्स्ट में भी यदि देखा जाए तो 315 न्यू स्पीसीज फाइंड आउट हो गई, जो अभी टोटल हो गई 55,048। अब फ्यूनल स्पीसीज यदि देखा जाए तो उसमें सिर्फ ये जो था एक अकेला मैमल में था, 35 रेप्टाइल्स में, 19 फिश थे, 80 इंसेक्ट्स थे। फ्लोरल इसमें देखा जाए तो सबसे ज्यादा जो डिस्कवरी हुई केरला से हुई, उसके बाद महाराष्ट्र और उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में हुई। ये पब्लिश किया है बॉटनिकल सर्वे ऑफ India ने। तो दोस्तों ध्यान में रखो कि ये जो है, ये पट्टा जो है that is called as a Western Ghat. Western Ghat is a hotspot, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बहुत सारे, आ, फ्यूनल जो है, मतलब बहुत सारी वनस्पतियां है। साथ में ऐसा नहीं है यहाँ पे भी है, ये एरिया जो है नॉर्थ ईस्ट एरिया, ये नॉर्थ ईस्ट एरिया भी आपको दिखता है। ये सेकंड बायोस्फीयर रिजर्व है, यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, ठीक है। चलो next question, Tropical cyclones of which region of Pacific Ocean is called as a typhoon? कौन से पैसिफिक ओशन के कौन से रीजन के ट्रॉपिकल साइक्लोन को टाइफून कहते हैं? Central North Pacific, Eastern North Pacific, Western North Pacific, Eastern South Pacific. Click करें, एकदम से सिंगल लाइन क्वेश्चन, मैच करो आंसर, वेस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक। चलो देख लेते हैं क्या है भाई। वेस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक ये एरिया हो गया, वेस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक, ये एरिया में जो आता है that is called as a typhoon. और ये जितने एरिया है this are the tropical cyclone, ये जो भी दिख रहे हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन, ये साइड में इसको कहा जाता है हरिकेन, इसको कहा, कहा, क्या कहा जाता है हरिकेन, इसको कहा जाता है टाइफून। और ऑस्ट्रेलिया का ये जो पार्ट है, ये पार्ट में जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है उसे कहा जाता है विली विली, इसको कहा कहा जाता है विली विली, ठीक है। Twenty on the second July, actually second July 2022 को chaba typhoon, typhoon आ गया था, जिसने हांगकांग के नजदीक एक शिप को पूरा दो टुकड़े कर डाले और डुबा डाला, बहुत ही फास्ट इसमें। ये साउथ चाइना सी में तैयार हो गया और गुनगो, गुनगोडोंग प्रोविंस जो है सदर्न चाइना का, वहां पे इसका लैंडफॉल हो गया था।
Then the third question, find out the correct pair. निम्नलिखित पेयर दी गई, उसमें से करेक्ट पेयर आपको चूज करना है। Ochakiv, Ukraine's navy operation control centre. दूसरा है Snake Island, Fidonisi Island. Three, Odesa, pearl of Black Sea. Use the correct code, आपको करेक्ट कोड यूज कर लेना है। क्लिक करें, ओके, चलो क्लिक कर रहा हूं। Answer is D, all three are correct. Ochakiv, Ochakiv को ओचा क्यू भी कहते हैं, ठीक है। ये नेवल ऑपरेशनल कंट्रोल सेंटर है, दो तीन सेंटर है, उसमें से एक है। स्नेक आइलैंड को पहले फिडोनिसी आइलैंड भी कहते थे। ओडेसा को पर्ल ऑफ ब्लैक सी कहा जाता है। चलो देख लेते हैं क्या है न्यूज। भाई न्यूज है बैटल ऑफ ब्लैक सी। बहुत पहले 1787 1792 पहला नेवल वॉर हो गया था रशिया और तुर्किस जो है नेवल आर्मी के through, called as a battle of Fidonisi. अब तुर्किस के ओट्टोमान एम्पायर का जो पावर था, नेवल पावर जबरदस्त था, उसको रशियन नेवल ने हरा दिया था और स्नेक आइलैंड पर अपना कब्जा जमा लिया था, ठीक है। स्नेक आइलैंड को ग्रीक जो लोग हैं वो फिडोनिसी आइलैंड कहते थे। रशिया ने उसके बाद ओझी को कैप्चर किया और ओझी को नाम दिया है ओचाकोव और ओचा क्यू, उसको नाम दिया गया है। अब ओडेसा जो है, ओडेसा ये पोर्ट सिटी है ब्लैक सी की, ठीक है। तो ये थोड़ा मैप देख लो, स्नेक आइलैंड कहाँ पे, ये देखो बिल्कुल रोमानिया के पास है, ठीक है। ओडेसा है, यहाँ पे उजनी है, ओ, ochakiv है, पोंटिक ओल्बिया है, खेरसोन है, आ, नि, निकोलावेव है, है ना। थोड़ा सा ये ध्यान में रखो, ये है कौन सी स्टेट है, कार्च स्टेट है। ऐसे कभी मैप ध्यान में रखो, हाँ, ये इधर ब्लैक सी, इधर सी ऑफ ओझो, ध्यान में रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अभी। Fourth question, which of the following color is not part of a Pan-African flag? Pan-African flag का जो है उसका उसमें कौन सा कलर नहीं है भाई? A red, B black, C white, D green. Single line question है, क्लिक करो। ओके, मैं क्लिक कर रहा हूं, मैच करो answer. Answer is C, white ये कलर नहीं है, रेड, ब्लैक और ग्रीन बिल्कुल ऐसा है। रेड, ब्लैक ये जो है इसमें ऊपर में रेड, बीच में है ब्लैक और नीचे में ग्रीन। चलो देख लेते हैं न्यूज में क्या है।
भाई न्यूज में ऐसा है कि pan-African flag जो है also known as a black liberation flag या UNIA, that is Universal Negro Improvement Association flag, ये 1920 में अडॉप्ट कर दिया गया था न्यूयॉर्क में, जब UNIA का अडॉप्शन हो गया था। UNIA फाउंडेड उस वक्त बनाया गया था, ब्लैक नेशनलिज्म और एंटी कॉलोनियलिज्म इसके लिए बनाया गया था। फ्लैग जो है 2014 के पुलिस किलिंग जो ब्लैक टीनेजर को किया गया था वहां पे भी देखा गया, और जूनथींथ डे जो था वहां पे भी देखा गया है, ठीक है, वहां पे भी लहरा गया था। सेकंड जुलाई 2022 को क्या हो गया था, फ्लैग जो था ये ब्लैक सोशलिस्ट ग्रुप के हेडक्वार्टर पर लहरा रहा था फ्लोरिडा में, तो उसको उहुरू मूवमेंट के एक बंदे ने उसको जला डाला, ठीक है। फ्लैग एक्चुअली ये फ्लैग क्या है, it's a symbol of solidarity of people of African ancestry around the world. अब कलर क्या इंडिकेट करता है, red unifying the bond of blood, also shade the fighting for the freedom, ये भी। दूसरा है black, black people who can claim one identity under the flag. Green colour जो है it's a symbol of abundant natural wealth of the Africa. Then the last question, in which state the largest floating solar power plant of India is installed by NTPC? NTPC में भारत का सबसे बड़ा floating solar power plant कौन से राज्य में इंस्टॉल किया? A Madhya Pradesh, B Telangana, C Rajasthan, D Uttar Pradesh. Click करें, ओके चलो क्लिक कर रहा हूं, सिंगल लाइन क्वेश्चन है, मैच करो। Answer is B Telangana. Telangana में ये हो गया है। चलो देख लेते हैं क्या है न्यूज में। भाई न्यूज ऐसी है कि India's largest floating solar power plant, why it is significant. NTPC ने 423 करोड़ रुपया खर्चा करके अराउंड 500 एकड़ पर एक फ्लोटिंग बॉडी जो है, देखो आप देख रहे होंगे पोस्ट में, पोस्टर में फ्लोटिंग बॉडी है, है ना। ये फ्लोटिंग बॉडी कहाँ है? Ramagundam में, तेलंगाना के Ramagundam में है। एनटीपीसी ने 600 गीगावाट का एक टारगेट रखा है, उसके तहत ये किया गया है। एम है कि 45% ऑफ ओवरऑल पावर कैपेसिटी 2032 में अटेन होनी चाहिए। फायदा क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई लैंड एक्विजिशन करना नहीं पड़ता, इवैक्यूएशन करना नहीं पड़ता, लोगों को वहां से जाना नहीं पड़ता, एक खास बात है। दूसरा, इवेपोरेशन वाटर बॉडी का कम हो जाता है।
अभी देखो ये जो Ramagundam में बना है, ये floating power plant जो है ये 32.5 लाख क्यूबिक मीटर वाटर जो है हर साल इवेपोरेशन से बचाएगा, तो इतना पानी बचेगा। दूसरा है ये पानी के ऊपर है तो ऑब्वियसली कूलिंग इफेक्ट मिलता है पीवीसी के लिए, तो इसकी ड्यूरेबिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी। तीसरा है कोल कंजम्पशन कम हो जाएगा। अभी ये जो पावर प्लांट बना है 100 मेगावाट का, इसके वजह से हर साल 1.6 लाख टन जो कोयला है वो बच जाएगा, इतना सारा बच जाएगा। साथ में कार्बन एमिशन नहीं होगा, इसके वजह से 2.1 लाख टन कार्बन जो है वो बचा, बच जाएगा, प्रिवेंट कर दिया जाएगा। तो ऑब्वियसली बहुत ही बढ़िया विन विन सिचुएशन है। और India में तो ऐसे solar power plant के लिए, ग्रीन एनर्जी के लिए बहुत सारी स्पेस है। सिर्फ पॉलिटिकल जो विल जो है और टेक्नोलॉजिकल इश्यूज, उसके वजह से हम रुक गए हैं, है ना। ये दोनों हो जाए तो बात बन जाएगी, India will be definitely the hub of power, green power बन सकता है। सो दोस्तों, सभी क्वेश्चंस आपने देख लिए, अच्छे से फैक्ट्स पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। All the best.